हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू माई चैनल दीप प्लासिज आज के वीडियो में हम जानेंगे शेखर जोशी की आंचलिक दृष्टी के बारे में हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्स सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें जिससे हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुँच सके साथ ही में सब्सक्राइब के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं तो चलिए बिना देरी किये हम पहाडी जीवन से अत्यंत लगाव है जिसका प्रमान उनकी आरंभिक चार कहानिया दाज्यू पद्मा की कहानी किम करोमी जनार्दन तथा कोशी के घटवार से मिलता है जो की पहाडी जीवन को लेकर लिखी गई है किम करोमी जनार्दन विवास संस्था में घुस आए दहेच के दानव की और संकेत करता है जो की मैदान और पहाड सब जगा व्याप्त हो गया है पद्मा की कहानी पहाडी परिवारों में स्पर्दा की कहानी है जिसमें स्त्री को लेकर कहानियां गढने वाले मनुवृती का बेबाक चित्रन किया गया है इन दोनों कहानियों में उन तमाम विक्रतियों की चर्चा की गई है जिन से अभी तक परवतिय अंचल अच्छूता माना जाता था लेकिन कोसी का घटवार तथा दाज्जू जैसी महत्वपून कहानियों में परवतिय अंचल की विशेशताओं को शेखर जोशी ने संपूनता से उभारते हुए अपनी आंचलिक द्रिष्टी को स्पष्ट रूप से उजागर किया है दाज्जू कहानी में आंचलिक मोहकता को समेटे हुए शेखर जोशी आंचलिक अस्मिता में उपस्थित दारुन्ता को महानगरिय श्रम स्रिष्टी के रूप में विक्सित करते है बड़े साइन बोड़ वाले कैफे में काम करने वाले नो वर्षिय लड़के को दाज्जू संबोधन उसकी आंचलिक अस्मिता को याद दिलाने लगते है जिसको वह अलगाव तथा निर्वासन की पीढ़ा के रूप में अस्मिता के खाने के रूप से जोड़कर देखता है क्योंकि भाशा आंचलिक अस्मिता की सशक्त वाहिका होती है अत्ह कहानी में दाज्जू मात्र के प्रयोक से पूरा अंचल उभर कर सामने आ जाता है दाज्जू अर्थाद बड़ा भाई यह शब्द अपने संबंध यानि अपने पन का बोध कराता है मदन के लिए जगदीश बाबू दाज्जू हो गए किन्तु यह आंचलिक असमिता जगदीश बाबू के लिए दुरह हो गई और वह उससे स्वयम को लज्जित अनुभव करने लगे इसलिए वह नगरिये बंदूपन की टकराहट में शाप बन गए और मदन नाम विहिन होकर बॉय बन गया इस पूरी प्रक्रिया में आंचलिक असमिता पर शर्मिंदा होने वाले जगदीश बाबू ही आखिरकार असमिता शेत्र से निश्कासित होते हैं क्योंकि नो वर्ष ये पहारी लड़का जगदीश बाबू को आंचलिक संस्कृती से उनके वंचित होने की बात का अनुभव करा देता है कोसी का घटवार कहानी में आंचलिक संदर्भो को प्रेमकथा के माध्यम से अभिव्यक्ती प्रदान की गई है पर्वतिय विस्तार उसमें अकेले पन की इस्तिती आदी सभी संदर्भो को लेकर इस कहानी में शेखर जोशी ने गुसाई के मन की भावुक्ता तथा उसके काईयापन को व्यक्त करने के साथ ही पती की मृत्यू के बाद लच्छमा की गुसाई के पुना जीवन में वापसी को उन दोनों जीवन में व्याप्त सूने पन को पूरे अंचल के एकाकी पन के रूप में वर्नित करता है इस कहानी को पढ़ते समें पहार का संपून जीवन सजीव हो उठता है वास्तव में प्रतिकों और बिम्बों के माध्यम से शेखर जोशी सब कुछ पूरी खामोशी से वर्नन करने की कला के साथ रचनावस्तू का सैयत उप्योग करते हुए कहानी को अत्यंत महत्वपून बना देते हैं बिना किसी प्रभा के भी शेखर जोशी की कहानी मन्थर गती से आगे बढ़ते हुए पाठकों को त्रिप्ती और संतोश प्रदान करती है इसी के साथ आज का हमारा वीडियो यहीं खत्म होता है वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थाइंक यू फोर वाचिंग